NDA यानि कि National Defense Academy ये एक ऐसी academy है जिसमें जाने के बारे में बहुत सारे students सोचते हैं हाँ बिलकुल आज के वीडियो में मैं आपको पूरी detailed information देने वाली हूँ NDA के बारे में इसे bio के students भी कर सकते हैं, math के students भी कर सकते हैं, just 12th pass out के बाद ही आप कर सकते हो आपका अगर 18 साल पूरा नहीं भी हुआ है, तो भी आप यहाँ पे जा सकते हो पूरी जानकारी आज के वीडियो में आपको देने वाली हूँ NDA के बारे में इसके थुरू आप जल से ना, भायू से ना, थल से ना, सब जगे जा सकते हो यानि कि आप आर्मी में जा सकते हो, आप नेवी में जा सकते हो, आप एयर फोर्स में जा सकते हो आप जहां जाना चाहों इन तीनों में से वहां आप जा सकते हो तो क्या है इसकी पूरी जानकारी आज के वीडियो में हम डिसकस करेंगे वीडियो थोड़ा लंबा जरूर हो रहगा लेकिन A to Z सारी की सारी information आपको इसी वीडियो मिलेगी इस वीडियो के बाद आपको दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी NDA exam थोड़ा lengthy चीज है इसके बारे में बताने की process पूरी lengthy है तो step by step सारी process समझेंगे salary, fees, course, duration इसमें जाएं कैसे इसके लिए कौन सा exam होगा कैसे exam होगा सब कुछ A to Z सब discuss कर लेंगे हम आज ही की वीडियो में So let's start and discuss about NDA exam Hello everyone, welcome to Spark Up Classes, this is Sovanya Adaf NDA यानि कि National Defense Academy Defense का सिधा सा मतलब है कि आपका सुरक्षा बलो से related ये है यानि कि जल सेना, थल सेना, वायू सेना इन तीनों में से किसी भी सेना में आप जाना चाते हो और अच्छे पदों पे जाना चाते हो ये नि कि normal, constable या sainic की भरती अच्छे पदों पे आप अगर जाना चाते हो तो उसके लिए आपको NDA का exam देना होता है और NDA के exam के form की date आउट भी हो चुकी है ठीक है, आपके लिए जानना बेहत ज़रूरी है NDA की सारी जानकारी और इसे 12th pass बच्चे दे सकते हैं या आप 12th कर रहे हो, अभी आपका 2025 में 12th का exam हो जाएगा तो भी आप eligible हो, आप peering वाले students भी eligible है तो one by one NDA exam के बारे में हम detail में discuss करते हैं देखो, सबसे पहले मैं बात बताओं तो इसको UPSC conductor आती है IS IPS का exam तो आप जानते ही होगे IS IPS का exam भी UPSC करवाती है और NDA का exam भी UPSC कराती है और इससे आप बहुत अच्छे पदों पे आपकी भरती होती है lieutenant बनते हो, pilot बनते हो, air force में अच्छे पदों पे जाते हो आप chief army officer बन सकते हो, naval में आप अच्छे पदों पे जा सकते हो यानि कि इसके थूँ जितने भी आपको पद मिलेंगे बहुत अच्छे अच्छे पद मिलेंगे और salary लाखों तक है कितनी तक है, सब कुछ discuss करेंगे one by one step by step पहले discuss करते है, देखो NDA को UPSC conduct कराती है, ठीक है साल में दो बार ये exam होता है, एक बार होता है September में और एक बार होता है April में साल में दो बार exam होता है, ठीक है सो September में होगा, और कब होगा? आपका April में होगा और जब ये दो बार exam होता है, तो हर बार में दो दो step में होगा, जैसे कि मालो April में हो रहा है, तो April में दो exam होगा और interview होगा, paper one, paper two और interview, ऐसे ही same to same जब September में होगा, तो paper one, paper two और interview, ऐसे exam होते हैं ठीक है, तो साल में दो बार exam होते हैं आप चाहो तो दोनों बार दे सकते हो, आप चाहो तो एक बार दे सकते हो, एक बार में सेलेक्शन पाजाओ, आपकी मर्जी है वो यहाँ आपके साथ कोई रोक टोक नहीं की गई है ठीक है आभी eligibility की हम बात करेंगे देखो, साल में दो बार एक्जाम होता है, एपरिल में और सेप्टेंबर में एपरिल में paper 1, paper 2 होगा और अगर आप qualify करते हो, तो आपको interview के लिए बुलाए जाएगा नहीं qualify करते हो, तो interview के लिए नहीं बुलाए जाएगा देखो एपरिल में जो एक्जाम होना है उसके फॉर्म जो है वो आपके 11 दिसेंबर को आ जाएंगे और 31 दिसेंबर तक फॉर्म फिलिंग की लास डेट रहेगी और ये फॉर्म आपको फिल कर देना है इसी के बीच ये लोग अपने डेट को लेकर के बहुत स्ट्रिक्ट रहत करना ठीक है इसके बाद जो आपका एक्जाम होगा वो 13 अपरिल को होगा संडे को 13 अपरिल 25 13 अपरिल 25 को आपका जो है एक्जाम होगा संडे को होगा अब देखो डाउट ये आता है कि क्या हमारा जो दोनों पेपर है यानि कि पेपर 1 और पेपर 2 दोनों ही संडे को एक ही जो qualify करेगा उसको फिर interview के लिए call के थू बुलाया जाएगा या email के थू बुलाया जाएगा ठीक है इसलिए आप अपने email ID और जो आपका phone number है वो देना और सही सही देना और उस पर हमेशा active रहना क्योंकि अगर आपका selection हो गया आपको वो लोग call कर रहे हैं आपका call ही नहीं लग रहा आपका email ही नहीं जा रहा तो वो लोग करेंगे क्या selection होने के बावजुद भी आप नहीं जा पाओगे इसलिए वो लोग majorly call और email के थू बुलाते हैं इसलिए आप अपना call phone number और email ID बहुत ध्यान से देना ठीक है यानि की paper 1 और paper 2 आपका April में 13 April को होगा उसका result आएगा result आने के बाद आपको interview के लिए बुलाये जाएगा similar process आपकी September में होगी September वाले जो exam है उसके जो application form है वो आपके 28 मई से 17 जून के बीच में आएंगे और इसका जो exam है वो आपका 14 September 2025 को होगा ठीक है Sunday को again या exam होगा उसमें भी paper 1, paper 2 होगा आप qualify कर ले जाओगे तो फिर आपको interview के लिए बुलाये जाएगा और interview भी 5 दिनों का होता है एक दिन का नहीं होता interview 5 दिनों का होता अभी interview की पूरी process हम discuss करेंगे पर इससे पहले मैं आपको कुछ information दे देना चाहती हूँ जैसे एक बहुत common सवाल आता है कि अभी हम 12 में पढ़ रहे हैं तो क्या हम एपरेल वाला एक्जाम दे सकते हैं तो answer है हाँ बिलकुल आप जो December में फॉर्म आएगा आप उसे फॉर्म को भर सकते हो और जब आपका एपरेल में एक्जाम होगा तो April में आप एक्जाम दे सकते हो उसमें आपका नहीं हुआ तो फिर से September वाला आप एक्जाम of chemistry biology से हो दोनों ही स्टूडेंट क्याँ पिलेजिबल हैं लेकिन लेकिन बाकी के स्टूडेंस एलिजिबल नहीं है काई PCB वाले लोग एलिजिबल है ठीक है अच्छाब लड़का हो या लड़की हो एज-की यहां पर क्राइटेरिया है एज हैं आपका सारह 16 साल से सारह 19 साल के बीच में होना चाहिए exact date के साथ बात करो तो 2025 के exams के लिए अगर आपकी date of birth 2nd January 2007 से 1st January 2010 के बीच में है बीच में किसी भी दिन पढ़ती है तो आप eligible हो लेकिन अगर इससे एक दो दिन भी इधर उधर है तो आप eligible नहीं हो अगर exactly आप 2nd January 2007 को जन में हो तो भी eligible हो अगर आप exactly 1st January 2010 को जन में हो तो भी eligible हो लेकिन इसके एक दिन भी बाद जन में हो आप है ना यानि कि 2nd January 2010 को जन में हो तो आप eligible नहीं हो इस बात का आपको ध्यान रहे ठीक है तो आपकी date of birth जो है मैं फिर से repeat कर दियू 2nd January 2007 से लेकर के 1st January 2010 के बीच की होनी चाहिए और 16-19 साल के बीच आपकी उमर होनी चाहिए अगर इससे जादा है तो आप eligible नहीं हो या इससे कम है तो भी आप eligible नहीं हो ठीक है आगे बढ़ते हैं देखो 12th class pass out कर चुके हो तो भी आप दे सकते हो 12th में पढ़ रहे हो तो भी आप दे सकते हो अगर आप Indian हो नैपाली हो या आप Indian हो और कहीं और shift हो गए हो जैसे Nepal, Pakistan, Afghanistan, Bhutan कहीं भी shift हो लेकिन हो आप इंडिया के ओरीजिनली आप इंडिया के हो तो भी आप इस form को भर सकते हो यानि Indian citizen होना जरूरी है भले कहीं shift हो गए हो, migrate हो बात अलग है इंडिया के हो तो भर सकते हो नैपाल के हो तो भी भर सकते हो अगर आप शादी शुदा हो तो इस पॉर्म को आप नहीं भड़ सकते चाहे लड़का हो या लड़की हो और इसमें height का बहुत major role और इसमें height का बहुत major role रहता है क्योंकि ये सन्य परिक्षा है याने कि आप military में जा रहे हो आप एर फोर्स में जा रहे हो तो आपकी height और physical test, medical test काफी माईनी रखे गा medically आप fit होने चाहिए आपके आँखों पे कोई चश्मा नहीं लगाओना चाहिए हाँ कुछ ऐसी पोस्ट है जहाँ पे आँखों पे चश्मा अलाओ किया जाता है minus 2.5 तक लेकिन majority of the post में आपको अलाओ नहीं किया जाएगा आपका विजन 6x6 होना चाहिए बिदाउट ग्लासिस बिना चश्मे के विजन आपका 6x6 होना चाहिए ठीक है और फिजिकली आप फिट होना चाहिए ऐसा नहीं है कि आपके बॉड़ी पे कही ऑपरेशन हो रखा है या फिर आपका कोई हड़ी टूट रखी है बच्पन में ठीक है या आपको कोई मेजर बीमारी हो रखी है यह सब नहीं होना चाहिए आप मेडिकल फिटनेस के बारे में बार देख लेना मेडिकल फिटनेस से में कोई कमी आपकी नहीं होना चाहिए आप बहुत मोटे या बहुत जादा पतले नहीं होने चाहिए आप fit होने चाहिए, fitness बहुत माईनी रखेगी ठीक है, अचा हाइट की बात कर लेते हैं लड़कों की हाइट 157 cm से कम है तो आप eligible नहीं हो once 57 cm ही है तो भी eligible हो उससे जादा है तो भी eligible हो लड़कियों के लिए 152.5 cm से अगर कम हाइट है तो आप eligible नहीं हो इससे जादा है तो eligible हो इतना ही है तो भी eligible हो ठीक है, अगर आपको pilot बनना है क्योंकि NDA exam के थुरू pilot भी बनते हैं तो pilot बनने के लिए चाहिए आप male हो या female हो 163 cm कम से कम हाइट होनी चाहिए अगर इतनी हाइट नहीं है तो आप pilot नहीं बन सकते ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रहे चलो हमने eligibility की अब बात कर ली आगे बढ़ते हैं अब हम थोड़ा सा paper pattern की बात कर लेते हैं क्योंकि paper pattern इसमें थोड़ा confusing है ठीक है, paper pattern की बात करते हैं paper pattern में देखो बच्चों क्या है कि अगर आप bio के हो या math क्यों, आप किसी भी subject क्यों हो लेकिन आपको पढ़ना math ही पड़ेगा इसमें जो paper आता है, वो दो subject का आता math and general ability test अब ये दोनों क्या होता है, समझते हैं detail में syllabus भी समझेंगे देखो, आपका दो paper होना है यानि April में आप दे रहे हो, तो दो paper होगा September में दोगे, तो भी दो paper होगा सेम चीज़ September के लिए भी लागू होती है अभी मैं April का बता रहे हूँ paper 1 होगा, paper 2 होगा एक ही दिन दोनों होना है, ठीक है paper 1 में math का test आएगा maths के question पूछा जाएगे और paper 2 में आप से general ability test पूछा जाएगा उसका क्या syllabus रहेगा अभी हम देखेंगे पहले इसका pattern और marking scheme समझ लेते है paper 1 जो है यानि कि जो आपका math है वो धाई गंटे का paper होगा और paper 2 यानि कि GAT general ability test वो भी धाई गंटे का आपका paper होगा ठीक है इसमें आपका paper 1 जो है यानि कि math का है जो है वो 300 marks का होगा 120 questions होंगे उसमें और अगर आप 1 question सही करते हो तो plus धाई number की marks आपको दिये जाते है यानि कि 2.5 marks आपको दिये जाते है अगर आप कुछ गलत कर देते हो तो minus 0.83 आपके काट लिये जाते है अगर आप कोई answer नहीं देते हो तो उसके आपको 0 number मिलेंगे यानि कि ना ही plus ना ही minus अगर आप सही करते हो तो 2.5 अगर आप गलत करते हो तो minus 0.83 बात समझ में आ रही है और total जो questions है 120 है 300 marks का paper होगा अब बात करते हैं general ability test की इसमें total 1500 questions आते हैं 4 number दिये जाते हैं अगर आप एक question सही करते हो और अगर आप एक question गलत कर देते हो तो minus 1.33 marks reduce कर लिये जाते हैं और अगर आप सही गलत कुछ नहीं कर रहे हो आप छोड़ दिये question तो उसके लिए 0 marks यानि कि ना ही plus होगा ना ही minus होगा ठीक है अच्छा कि English में ये सर्फ ये चेक करना चाहते है कि आपको English बोलना समझना आता है कि नहीं आता है अगर को English बोले तो आपको समझ में आता है कि नहीं क्योंकि ये Defense Academy है और आप अच्छी पोस्ट पे जा रहे हो आप Lieutenant बनने वाले हो ठीक है आर्वी में Lieutenant की पोस्ट आपको मिलती है आप इतनी अच्छी पोस्ट पे जा रहे हो तो आर्वी में जरूरी तो नहीं कि लोग सिर्फ हिंदी ही जानते हो कोई South का होगा कोई Assam का होगा कोई Jambu Kashmir से होगा कोई Rajasthan से होगा कोई Gujarat से होगा तो उन सब की भाषा सिखना तो बड़ा टफ है तो इससे अच्छा कि आप English सीख लो English सीखोगे तो सब से आप बात कर सकते हो चाहे वो जहां का भी हो इसलिए English सीखना आपके लिए बहुत जरूरी है क्योंकि Defense Academy में भारत की विभिन चेतरों से लोग आई हुए होते हैं और उन सब की भाषा आपको समझना जरूरी है ठीक है? अच्छा तो English आपकी चेक की जाएगी इसलिए English का पेपर यहां पे रखा गया है English के 50 questions आएगे और General Awareness के 100 questions टूटल मिलाके 1500 questions इस section से आ रहे हैं आपके और टूटल 600 marks ठीक है? तो आप कहोगी कि General Awareness में क्या है फिर General Awareness में देखो Physics के subject पूछे जाते हैं Physics के question आते हैं 11th प्लस 12th के Basic Physics आती है बहुँछ टफ Physics नहीं आती है इसके बाद Chemistry केमेस्ट्री में और गनिक केमेस्ट्री के जादा questions आपको नहीं देखने को मिलेंगे एक्का दुक्का देखने को मिल सकता है लिकिन मेजरली फिजिकल केमेस्ट्री और इन और गनिक केमेस्ट्री आप से पूछी जाती है ठीक है? अच्छा अगला प्रोड़क्शन, चेल, टिशू, और गन, बॉड़ी सिस्ट्रम इन सब से रिलेटेड क्वेशन आएंगे कैसकते हो बाइलोजी का और कुछ आपका जोग्राफी से रिलेटेड क्वेशन आपके पूछे जा रहे हैं ठीक है? जियोलोजीकल अक्वेटी से रिलेटेड क्वेशन पूछे जाएंगे इसके बाद इसी में आपका करेंट इवेंट्स के क्वेशन पूछे जाएंगे यानि करेंट अफेर्स अभी क्या चल रहा है उसे रिलेटेड क्वेशन पूछे जाएंगे प्लस इसमें आपका social science से कुछ question पूछे जाएंगे social science में खास करके history और modern जो history है यानि कि आधुनिक जो इतिहास है उसके बारे में पूछा जाएगा और पुरानी जो historical चीज़े हैं उसके बारे में पूछा जाएगा ठीक है और जोग्राफी में आपका आर्थ का biosphere कैसा है आर्थ का longitude latitude कौन सी जगह पर क्या है Tropic of Cancer यह सब चीज़े पूछा जाता है कौन से state से होके गुजर रहा है कौन से मतलब country से होके गुजर रहा है कौन सी रिखा यह सब पूछी जाती है ठीक है इसका detail syllabus officially available है आप चाहो तो देख सकते हूँ मैं बस आपको एक idea दे रही हूँ हाँ math का भी detail syllabus में बताऊंगी आप देखो आप कहोगे फिर GAT में किस सब्जेट से कितना question आएगा क्योंकि GAT में तो कही सारी चीज़े हो गई English हो गया आपका English के तो 50 questions है और General Awareness की 100 questions है तो 100 में से किस के कितने question आएगे तो मैं बता देती हूँ Physics में से 25 questions आएगा Chemistry में से 15 questions आएगे GS में से 10 questions आएगा History में से 20 questions आएगा Geography में 20 questions आएगा Current Affairs में 10 questions आएगे So ये total मिला के आपके 100 questions हो रहे हैं तो आपके 100 questions आएगे General Awareness से 50 questions आएगे English से मिला करके 1500 नंबर का आपका paper 2 होने वाला है General Ability Test मैं जान रहे हैं इसका syllabus लंबा है इसलिए मैं आपको सब कुछ डिटेल में बता रहे हूँ तक कि आपका कोई भी पॉइंट छूटे ना और आप अच्छे से एक्जाम के बारे में जान सको ठीक है Maths के syllabus की बात कर लेते हैं Maths में सिधा सिधा 11th प्लस 12th का आपका syllabus है जो आपने NCRT में पढ़ रखा है मैं पढ़ भी देती हूँ Algebra है, Matrix and Determinance है Trigonometry है, Analytical Geometry of 2D and 3D है Differential Calculus है, Integral Calculus and Differential Equation है Vector Algebra है, Statistics and Probability है इतना सारा आपका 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 Maths के syllabus में ये पूरा कम्प्रीट मिला के आपका Paper 1 और Paper 2 होता है ठीक है So आपके टोटल कितने हो रहे है टोटल 900 मार्क्स आपके हो रहे है 300 मार्क्स Paper 1 में, Maths में और 600 मार्क्स Paper 2 में, GAT Test में ठीक है ये 900 मार्क्स आपका होता है अप्लिकेशन फर्म तो आप आप ओनलाइं भड़ते हो लेकिन ये जो एक्जाम आपका हो रहा है ये ओफलाइन एक्जाम होता है ठीक है, ये आपका क्या होता है? अगर आपके 300 मार्क्स भी आते है ये बहुत ज़्यादा हो गया तो 300 अगर आपके 300 मार्क्स आ जाते है तो पक्का है कि आपका सेलेक्शन हो जाएगा 100% है कि आपका मतलब जो रिटें टेस्ट है वो क्लियर हो जाएगा ठीक है, इसके बाद आपका इंटर्व्यू का कॉल आना तै है अगर आपके 300 या 300 मार्क्स है तो भी आपका इंटर्व्यू का कॉल आना तै है इतने मार्क्स आपके आने जरूरी है ठीक है, इसके बाद क्या होगा? इसके बाद अगर आप इतना qualify कर ले जाते हो तो आपका result आएगा result आने के बाद interview के लिए call करके या फिर आपको mail भेज करके बुलाये जाएगा ठीक है और जहां बुलाये जाता है वहाँ पे आपको जाना पड़ेगा जब आप जाओगे वहाँ तो अपनी ticket का print ले करके जाना तो वो आपको पैसे उसके लोटा देते हैं जितने भी पैसे आपके लगेंगे जितना भी किराया लगा रहेगा वो आपको लोटा देंगे सो वो खुद इसका खर्चा उठाते हैं आपके जाने आने का ठीक है सो आपको क्या करना है अगर इंटर्व्य के लिए बुलाये जाए तो आपको समय रहते वहाँ पहुचना है पांच दिन का इंटर्विव होगा अब पांच दिन वो इंटर्विव में क्या करेंगे वो हम डिसकस करते हैं सब कुछ मैं आपको डीटेल में बता रही हूँ क्योंकि मेरा फर्ज है कि मैं NDA की डीटेल वीडियो बना रही हूँ तो सब कुछ बता डालू यह बहुत लंबा प्रोसेस है बच्चो एक्जाम का इतनी आसानी से मतब सैनिको का सेलेक्शन नहीं होता वो भी टॉप लेवल टॉप रैंकर्स में यानि कि लेटिनेंट आप बन रहे हो चीफ आर्मी ऑफिसर बन रहे हो तो ऐसे थोड़ी सेलेक्शन हो जाता है इसके लिए काफी प्रोसेस है इंटर्वीू की बात कर लेते हैं देखो इंटर्वीू आपका पांच दिन का होगा जोबी सेलेक्ट हुए उनका 5 दिन तक इंटर्वी चलेगा आप को मैं 5 दिन क्या पूछा जाएगा आप डरो मत मैं समझाती हो पांच दिन में मेजरली इनका मुद्धा ये होता है ये चेक करना कि आप कितने सहल सील हो आप कितना गुरूप में काम करने लायक हो ऐसा तो नहीं है कि आप गुससे से तुरन भड़क जा रहे हो लोगों को गुससे में कोई decision दे दे रहे हो ठीक है कि 5 दिन में इस सारी activities आपकी चेक की जाती है कि आप वास्तों में उस पद की योग्य हो की नहीं हो सिर्फ आपकी बुद्धी ही तेज है कि वास्तों में आप डिजर कर रहे हो यह सारी चीज़ें वो देखते हैं क्या-क्या होगा पांचों दिन वो में आपको बताती हो पहले दिन क्या होगा पहले दिन कुछ टेस्ट आप से लिये जाएंगे जैसे जैसे official intelligence, rating test, picture perception और description test यह सब आप से लिया जाएगा इसमें क्या होता है समझो मेरी बात जैसे कि मालो आपको कोई फोटो दिखाए गया उस फोटो में मालो पेड है पेड के ऊपर बादल है पेड में कुछ फल लगे हुए है और नीचे कोई आदमी खड़ा हुआ है अपने बेबी के साथ आपको दिखा के हटा दिया गया अब मालो आपसे पूछा गया नीचे घास थी की नहीं थी सो डिपेंड करता है आपने ध्यान से देखा की नहीं देखा की मीचे घास बिछी थी की मैट बिछा था क्या बिछा था सो आपको कुछ समय के लिए पिक्शर दिखाए देगी और फिर उससे रिलेटेड क्वेशन पूछे जाएंगे चार-पांच क्वेशन साएंगे सो इससे चेक होगा कि आप चीजों को कितनी ध्यान से देखते हो मालो आप डिफेंस में जा रहे हो अगर आप चीजे ध्यान से नहीं देखोगे अपने आसपास के प्रती अवेर नहीं रहोगे तो फिर हो सकता है कोई दुरघटना हो जाए आप लेटेन के पद पे जा रहे हो आप इतने अच्छे पदों पे जा रहे हो सो आपके लिए हर चीज ध्यान पूरवक देखना जरूरी है इसलिए ये वारा टेस्ट कराया जाता है ठीक है कुछ पिक्चर्स दिखाए जाती है मेजरली पिक्चर्स दिखा करके उससे सवाल पूछे जाते है वो पिक्चर हटा दी जाती है फिर उससे रिलेटर सवाल पूछे जाते है ताकि ये देख सकें कि आपका memory कितनी शार्प है और आप कितनी actively किसी चीज़ को देख रहे हो आप कितनी concentrated हो अपने जीवन में ये चेक किया जाता है पहले दिन और पहले दिन जो इसमें pass हुआ तो pass हो गया अदर्वाइस उसको वहीं से वापस भीज दिया जाता है इसके बाद आता है दूसरा दिन दूसरे दिन क्या होता है दूसरे दिन psychology test होता है psychology test में ये test करते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आप बहुत जल्दी बौखला जा रहे हो आपसे कुछ सवाल पूछे जा रहे हैं तो आप जवाब नहीं दे पारे हो तो बौखला जा रहे हो या आप अपना patience को बैठ रहे हो आप mentally ठीक हो की नहीं ठीक हो आप कितना जूढ बोलते हो तो आपसे मालो कुछ ऐसे वो सवाल करेंगे जैसे कि मालो आपका एक दोस्त है और वो दोस्त फंस गया है ठीक है और आपके चार दोस्त पीछे खड़े हैं आप इनको बचाओगे कि उनको बचाओगे आपका ये जिगरी दोस्त है, तो आप ऐसे समय पे क्या decision लोग है, उन चार लोग को बचाने का कि अपने जिगरी दोस्त को बचाने का, ये सब चीजें वो पूछते हैं, आपका mental level का test लेते हैं, कि आप किस तरह की सोचने समझने की शमता रखते हो, और कितना patience आपके अंदर है, विकेट परिस्थितियों में आप किस तरह का decision ले सकते हो, ये सब वो चेक करते हैं, ठीक है, दूसरे दिन, फिर आता है तीसरा दिन, यहां से वो direct out नहीं करेंगे, मालो यहां से आप डिस्क्वालिफाई भी होते हो, तो भी वाव direct आपको नहीं भगाएंगे, आपको day day 2 से लेकर के day 5 तक, जो आपका final result आएगा, उसके बाद वो होशित करेंगे, कौन select हुआ, कौन नहीं हुआ, लेकिन पहले दिन, अगर आप select नहीं हुए, तो पहले दिन से आपको वापस कर देंगे, पर day 2 में अगर आप चले गए, तो दूसरे दिन से लेकर के 5 दिन के बा अगों से आपका तालमेर ही नहीं बैठ रहा है, आपको एक ग्रूप दिया गया और ग्रूप में कोई टास्क दिया गया, आप उस ग्रूप के साथ काम ही नहीं कर पा रहे हो, आपको ग्रूप में काम करना आना चाहिए, आप बहुत इंडिविजुल नहीं होना चाहिए, क आप से वह चीज भागद और खेल कुछ भी करवा सकते हैं तो उस ग्रूप में आप कैसा काम कर रहे हो उसके बैसिस पर एनलाइज करेंगे कि आप वास्तों में उस योग्य हो की नहीं हो इसके बाद आता है डे फोर डे फोर में आपका इंटर्वीव होगा यानि परसनल आप से कुछ चीजें पूछी जाएंगे हो सकता है आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड हो सकता है आपके बैग्राउंड से रिलेटेड हो आपने क्या किया मतलब आपका खाली हाव बहाओ चेक्किया जा रहा है कि आपके मेंटालिटी किस लेवल की है ठीक है बस आपका हाव बहाओ बहाँ चेक करेंगे वहाँ कोई बहुत मतलब ऐसा ने कि बहुत टफ क्वेशन पूछे जाएंगे जो आप करके आये हो वही चीज़े पूछे जाएंगे ठीके, आपके मानसिक्ता जानने का प्रयास किया जा रहा है बस यही एक मकसद है इस पूरे इंटर्व्यू परोसिस का दे फाइफ में क्या होगा? दे फाइफ में कॉन्फरेंस होगा यानि कि गुरूप डिसकर्शन होगा कोई एक मुद्दा दे जाएगा और महां पे गुरूप्स बना दिये जाएंगे कि इस मुद्दे पे आप लोग बातचीत करो और देखा जाएगा किसकी बौद्दिक शमता किस तरह की यानि किसी प्रॉब्लम को कोई किस तरह से सॉल्व कर रहा है कुछ ऐसा प्रॉब्लम लखेंगे वो लोग जिसका सॉलूशन वेराइटी हो मतलब बहुत सारी सॉलूशन हो जिसके एसा मुद्दा रखेंगे और आपको डिसकेशन करने का मौका देंगे जो जिस तरह से डिसकेशन कर रहा है उस हिसाब से वो उसकी शमताओं के बारे में सोचेंगे यह पूरा जो पांस दिन की प्रॉसस है वो आपके 900 मार्क्स की होगी 900 मार्क्स की होगी और इस 900 मार्क्स में अगेन अगर आप 300-300 मार्क्स लिया देते हो तो आप सेलेक्ट हो जाते हो इसमें यह आपके हाथ में यह मार्क्स लाना बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको बहुत पेशन्स रखना है गुस्सा नहीं होना है जूट नहीं बोलना है अपने आप से ठीके आप जो वास्तों में हो उस चीज़ को आपको प्रेजन्ट करना है और कोशिश करना है कि आप मिलंसार रहो लोगों के साथ आप अच्छा बिहेव करो ग्रूप में अच्छा काम करो और जल्दी गुसा मत हो जल्दी frustrate मत हो, जल्दी emotional मत हो, ये सब चीजों से आपको बचना होगा और चीजें याद रखने की हमेशा अपने आपको concentrate रखने की कोशिश करो अगर इतना करते हो तो आपका selection आसानी सो जाएगा, बाकि यहां और कुछ होता नहीं है इसी interview को, मतलब इस पूरे 5 दिन की process को SSB test के नाम से भी जाना जाता है या साधान तोर पे interview के नाम से भी जाना जाता है तो अगर आप से कोई पूछे कि SSB test NDA में क्या है, तो आपको होगी यही 5 दिन की interview वाली process ही SSB test है ठीक है, सो इतना हो जाने के बाद आपका admission हो जाता है बात समझ में आई, एक बार में summarize कर देती हूँ देखो, April में क्या होगा? कि आपका 13th April को paper होगा paper 1, paper 2, यानि कि math को और GAT का paper होगा total 900 marks का paper है, 900 marks में अगर आप 300 से 300 marks ला देते हो तो आप select हो जाते हो आप मतलब 3rd AC में जाओ या मतलब कहीं से भी जाओ आप ट्रेन की टिकेट से जा रहे हो तो जितना भी पैसा लगा कि आप गए हो वो पैसे आपको वापस कर दिये जाएंगे वहाँ जाने के बाद ठीक है, वहाँ जाने के बाद आपको 5 दिन वहाँ रखा जाएगा 5 दिन में आपके पूरी खाने पिने की सारी सुधाय होंगी, आपको टेंशन लेने की ज़रूद नहीं है 5 दिन में आपका हाओ भाओ हर तरह का चेक किया जाएगा, सारा टेस्ट मैंने आपसे बता दिया, उसे हम SSB टेस्ट कहते हैं यह 5 दिन आपका चलेगा और इस 5 दिन के बाद आपका रिजल्ट आएगा कि आप सेलेक्ट हुए कि नहीं हुए, आपको इसमें कितना marks मिला, अगर लगभग सारे 300 marks हो मिल गया है तो इसमें आप सेलेक्ट हो चुके हो, ठीक है, सेलेक्ट हो जाओगे तो इसके बाद आपक पर लोग RV में जाते हैं निंगे अपनी च्वैजे कि आप किस् Braun उत्य प्सक्ताइल टाइए यह जा सकते जादे अज्य जिनके अच्छे मांक्स होते हैं ुनको मिला करके वह साथ सो नंबर स्कुणने the फिर उसके बाद वाले को प्रायोटी दिया जाएगा कि आप कौन सा चुन रहे हो, वो चुन लेगा, फिर आपके आने तक अगर आपके चुनने में से सीट बचती हैं, तो जो भी सीट बची हैं, उसमें से आपको चुनना होगा, ठीक है, कितनी सीट होती हैं, उसके आम बात क 12 seats एक फीमेल के लिए रिजर्व होती है इसके बाद होती है एर फोर्स में एक फ्लाइंग यानि कि जो औराते हैं प्लेस वगेरा को उडाते है एर फोर्स में थैक या फ्लाइंग में जब प्लेइन वगेरा चल रहा है तो उसके अंदर जो भी अक्टिविटीज में या ज़र Ground duty, technical यानि कि Això मतलब की Air Force में इसा तो नहीं कि हमेशा विमान में ही रह रह रहे हूँ, विमान की बाकी चीजेहों का भी काम पड़ता है, तो Ground Duty में अगर א una tech Department में हो यान कि नेवल में, नेवी जो है, नेवी में J-Mains के थूँ भी यहां पे जाते हैं, लोग J-Mains and J-Advans के थूँ, तो ऐसे लोगों के लिए 30 सीट रिजर्व रहती हैं, जिसमें से 9 सीट फीमेल के लिए होती है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, इसमें जो जो मैंने फीमेल सीट बता है कि क्या हमने जब सारा एक्जाम क्वालिफाई कर लिया तो क्या हमें पैसे मिलने लगेंगे तुरंत, तो एंस्वर है नहीं, ऐसा नहीं होता, मैं आपको समझाती हूँ आगे क्या होता है, यहीं कहानी खतम नहीं होती, देखो आपके लिए सब कुछ जानना जरूरी है, अब लास्ट फेस पे हम चल रहे हैं, इसके बाद सालरी की हम बात करेंगे, फिर वीडियो खतम हो जाएगा, एंडिये के, देखो, एंडिये में क्या हुआ कि आपने एंडिये का एक्जाम क्लियर कर लिया, इंटर्विवी क्लियर कर लिया, आपने चुन भी लिया कि आपको और शेमीया कि अठीये कर, या आर्मी वाले B.Tec नहीं कर सकते हैं, अगर आप नेवी में या एरफोर्स में जा रहे हो, तो आप इन तीनों में से कोई भी चुन सकते हो, चाहे तो आप B.Tec चुन सकते हो, चाहे तो B.E.C चुन सकते हो, आपकी मरजी आपको क्या चूज करना है, और इसकी पढ़ाई कहा होगी, इसकी पढ़ाई आपके GNU में, जवाहालाल नहरू उनिवरस्टी देली में होगी, ठीक है, डेली में आपको पढ़ना होगा, अच्छा, फीस वगरे कि सब की हम बात करेंगे, सुनो पह है, ऐसा नहीं है किसके बात फिर से आपको कोई एक्जाम देना उगा, नई, नवकरी लगना फिक्स है, आपने एक बार NDA का एक्जाम देके आप गए हो, तो अब आपको कोई एक्जाम देनी के जरूवत नहीं है, हाँ, सेमेस्टर के एक्जाम देने होंगे, जो B.A.B.C. एडमिशन के टाइम पे 35,376 रोपय देने होते हैं प्लस 20,000 रोपई खाने का पैसा देना होता है ठीक है इसमें से ये 6 महीने तक का खर्चा है 6 महिने तक आपको एक ही बारा को दे देना है फिर 6 महिने आपको कुछ भी नहीं देना है और इन 6 महिनों तक आपको 25-25 रुपय मंथली आपको pocket money दी जाएगी या scholarship मालो pocket money जो भी मालो आपको धाई हजार रुपय दिये जाएंगे हर महिने इन 6 महिने तक जैसे ही 6 महिने पूरे हो जाएंगे उसके बाद वापस से आपको 15,000 जमा करना होगा फिर वो आगे के 6 महिने तक आपको 500,000 देते रहेंगे आसल कहने का मतलब यह है कि maximum जो आप दे रहे हो वो आपके उपर ही वो खर्च करेंगे वो खुद नहीं रखने वाले लेकिन आपके खर्चे के लिए वो आपसे पैसे ले रहे है शुरुवात में जो उन्होंने 30,000 लिया है वो आपके यूनिफॉर्म का आपके रहने का आपके बाकी चीजों का बाकी अक्टिविटीज का खर्चा उन्होंने लिया है इसके बाद वो कभी नहीं लेंगे आपसे पैसा बस हर 6 महिने में 15,000 लेंगे और वही 6 महिने तक आपको बाटते रहेंगे 15,000 लिया डाई-डाई-हजार हर महिने बाट दिया आपको जो ले रहे है वो आपको बाट दे रहे है पर उनका ये नियम है कि हम आपको ऐसा निये कि कठे पैसा देना चाहें, वो आपको पार्ट पार्ट में पैसा देते हैं, ताकि वो आपको डिसिप्लीन सिखा सकें, डिसिप्लीन सिखाने के लिए इसारा काम हो रहा है, ठीक है, तो इस तरह से आपको तब तक पैसे मिलते हैं और आपको पैसे देने पड़ते हैं 6-6 महिने के अंतराल पर जब तक आपका B.A.B.S.E. या B.T.E.C. कम्ट्रीट नहीं हो जाता जो भी आपने चूज कर रखा है जैसे ही यह कम्ट्रीट होगा उसके बाद आपकी ट्रेनिंग होगी ठीक है ट्रेनिंग कहा होगी जैसे मालो आपने मिलिट्री जोइन कर रखी थी आर्मी जोइन कर रखी थी तो I.M.A. यानि की इंडियन मिलिट्री अकैडमी में आपकी ट्रेनिंग चलेगी अगर आपने Air Force जोईन करका है तो Air Force Academy, AFA में आपका ट्रेनिंग होगा अगर आपने Navy जोईन करका है तो INA यानि कि Indian Level Academy में आपकी ट्रेनिंग होगी ट्रेनिंग आपकी एक साल की होगी, सभी लोगों की देखो पहले क्या हो रहा था? Graduation की टाइम सब लोग एक साथ पढ़ रहे थे चाहे वो जल से ना का हो, थल से ना का हो, वायू से ना का हो लेकिन जब आपकी ट्रेनिंग होगी सब लोग अलग-अलग डिपार्टमें में जाएंगे Military वाला Military में जाएगा, Air Force वाला Air Force में जाएगा, Navy वाला Navy में जाएगा और इस दोरान क्या होगा? इस दोरान आपको पैसे भी दिये जाएंगे आपको 56,100 रुपे हर महीने दिये जाएंगे 56,100 रुपेज हर महीने आपको दिये जाएंगे थाइस के बाद क्या होगा इसके बाद आपकी जॉब लगनीत है कोई गिजाम आपको दिने की जरुवत नहीं है जॉब आपकी लग जाएगी जॉब लगने के बाद क्या होगा अच्छा जब आपको ट्रेनिंग चल दिये ना तो आपको खाना, पीना, अ ayrmy भाद तो आप सा 70,000 से लेकर 1 लाक पर मन तक होगी डिपेंड करता है कि आपकी पोस्टिंग कहां होई इंडिया में कहीं भी आपकी पोस्टिंग हो सकती है मालो आपको कश्मीर बेज दिया गया कश्मीर क्योंकि टफ इलाका है वहां रहना लिविंग थोड़ा सा टफ पढ़ता है वहां थोड़ा से क्योटी का भी डर रहता तो आपको लाक रुपे, डिज लाक रुपे महिना दिया जाएगा अगर आपको डेली में पोस्टिंग हो रही है सेक्योर जगह पे हो रही है देखो इसके साथ-साथ क्या मिला है घर, गाड़ी, नौकर, चाकर, सब कुछ मिलते हैं आपको, पेट्रोल तक का पैसा मिलता है, कैंटीन में चीजे बहुत सस्ती मिलती है, खाने तक का पैसा, मतब खाने भी फ्री में मिलता है, यानि कि 1.5 लाग जो आपको मिल रहा है, वो सिर्फ आपके लगजरी चीजों के लिए है, घड़ी, जो भी आपको लगजरी चीजे लेने हैं वो ले लो, और लेने में भी कम दाम पे पड़ेगी, जैसे माल लो आप घड़ी लेने जा रहे हो, तो कैंटीन में जो वास्तों में घड़ी 10,000 की मिलती है, कैंटीन में वो सकता है, 5,000 की मिल जाए, तो आपको टोटल बचत ही बचत है यहाँ ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेवी की बात कर लें, तो नेवी में 50,000 रुपे महीना मिलता है, 50,000 से 1,00,000 रुपे, अगें डिपेंड करता है कि कहां आपकी पोस्टिंग होई है, और इसमें भी वो सार आइंग वाले में हो, टेक हो की नॉन टेक हो, इस पर डिपेंड करता है आपके सालडरी, तो सतर हजार से लेकर के एक लाग तक होती है, ठीक है, इसके बाद क्या है, इसके बाद इसमें भी आपको सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, घर, नौकर, चाकर, गाड़ी, पेट्रोल, सब कुछ आपको मिलता है, और इन सब के लिए कैंटेंस होते हैं, जो भी आप खरीदने जाओगे, उस खरीदने हर एक चीज पर आपको दाम कम मेलेगा, अगें, दूसरा एक फाइदा यह होता है, कि मेडिकल सर्विस, कहीं भी अगर आप मिलिटरी के हो, तो मेडिकल सर्व पूरा पेवर पैटन, मैंने सब कुछ A to Z आपको बता दिया, इसके बाद भी आपका कोई डाउट रह जाता है, तो आप कॉमेंस में मेंशन करो, मैं और अनुप सर उस पर वीडियो बनाने के लिए बिल्कुल तयार खड़े हैं, ठीक है, और 12th के बाद और कौन-कौन सी न जिसमें लोग गौर्वन जॉप के सारी कि सारी अपडेट से रहते हैं, ठीक है, so that's all about the video, I hope this video was helpful for you, thank you so much for watching, bye, take care, wish you all the best झाल